आरके चौदरी साब से बात की थी, उनके लिए सेंगोल का मतलब है राजा की छड़ी राजा का डंडा, जिससे वो शासन चलाता तो जंडे से प्रतियुष जी मैं कहता हूँ मतलब ये तो अजीब ही बात स्थिती जो है पैदा कर दिया, आपने पूछा अशोक स्तंब कहां से आता है, कहता है नहीं, सवाल जवाब करिए, बैस मत करिए, ये विशह साफ है, मैं अभी पिछले दिनों जब चुनाओं से पहले की बात है, तो इसी देश में आचारे प्रमोध कृष्णन ने कहा था कि कॉंग्रेस जो है इस देश में एक हाई कमिशन बनाकर इस देश में श्रीराम मंदिर को हटाएगी, सारे के सारे लक्षन वही है, अंकल सैम को वापस ले आए, आपके जो प्रॉपर्टी बटने वाला जो विरासत है उसका लेना देना है सबको उखाड फेको, कहते सेंगौल नहीं होना चाहिए वहाँ पर, कल कहेंगे कि समविधान पर मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान शीराम का चितरी नहीं होना चाहिए, वो तो अलोग तांतरिक है, परसो कहेंगे इस देश में राम मंदिर अलोग तांतरिक है, आज कहरे हैं कि सेंगौल हटा दीजे, इस देश में से क्या क्या हटाओगे भाई, इस देश की सारी विरासत हटा दो, कपीज जी क्या रके चोधरी का बयान समाजवादी पार्टी का बयान है? तो ये क्या तरीका ये तो विव युद्ध छोड़ रहे है कपिजी ये तो युद्ध चौदरी का बया निजी बयान है या समाजवादी पार्टी से सहमत है उसका स्थेंड भी यह सुल्वा समूचा विपक्स राम मंदर का वियोदी था मुलायन सिंग यादा राम मंदर का वियोदी था तो फिर जब हम कहते हैं तो नहीं पर भांदर किरा उगे देश को दो का वाली वाली खूल लगा हो बात्यों के देश राध कि रहेंगे तेश्रात्यों को गोलिया बार दो राजा राम चंद्र की दिरोधी पाटी है उनके आदर्शों के विपरीद चलती है ये पत्नी के लिए पत्नियों को अशुक बाटी का छोड़ने के लिए कहती है अब अगर शालत हो जाओगे तो मुद्दे पे बात करो अब मेरी मुद्दे की बात सुनो तुमको पूरा समय मिलेगा सेंगौल पर जवाब दीजे सेंगौल पर जवाब दीजे तुमको करोंकर कोई जवाब नहीं देंगे कपिज जी कपिज जी कपिज जी ने मैंने सुधी पॉइंट सवाल पूछा ता कपिज जी कपिज जी मैंने पूछा आरके चौदरी के बयान से क्याब सेहमेत और पूरी समझवाधी पार्टी का यह बयान है यह स्टेंड है सिंगोल को नई संसस से हटा देना चाहिए मैं यह पूछ रहा हूँ यह प्रशन आपने सीवन से किया है कि कपीश सिर्वासों से पूचा है तो उनको बोलिए कि चुप रहे हैं अभी वो चुप हैं अभी वो चुप हैं आप दीजे जवाब इनको बोलने इनको भी नहीं दूँगा कार सेवकों के हत्यारो जवाब दो सीधा सीधा जिस समय सिंगोर की स्थापना हो रही थी उसी समय समूचे विपक्षने पॉइंट आ रहा हूँ एक सेकंड एक सेकंड मुझे बाद बताइए एक सेकंड कपीज जी कपीज जी मैं बोल रहा हूँ सुन तो लिए आरके चौधरी के लिए सिंगोल का मतलब राजा की छड़ी राजा का डंडा है जिससे वो शासन चलाता था आप यही मानते हैं वो राजा की छड़ी है क्या मतलब होता है सिंगोल का क्या माइने नहीं संस्कृति में परके सुना दे रहे हैं महराज, प्राथीनकार में भारत जब राजा का विशेक होता था, तो विद्गून राजित्वेक होने जाने के बाद, राजा दंड लेकर राज सिंहासन पर बैठने के बाद वो कहता था, अब मैं राजा बन गया हूँ, अदंडो स्ट्यामी, मैं दंड्या हूँ, अर्थाज इसका आर्थ होता है, इसका आर्थ होता है कि मुझे कोई दंड नहीं दे सकता, तो प्राणी विदी ऐसी है, इसके पास एक सन्यासी खड़ा रहता था, आपको पाई प्यार दे दूँगा शिवम, अच्छा, ठीक है, यानि तमिल के संकु शब् चलना होगा, राजा को नीती के अनुरूब चलना होगा, एक सेकेंड, एक सेकेंड, कपीज जी, कपीज जी, तो इसका मतलब, इसका मतलब, मैं बहुत इंपॉर्डन पॉइंट पर आ रहा हूँ, इसका मतलब, पंडित नहरु जी ने सेंगोल लेकर इतिहासिक गलती की थी, तूदी पॉइंट सवाब मैं बूच रहा हूँ क्या प्रथम प्रधान मंत्री पंडी जवाला नहरू जी ने हाथ में सिंगोल ग्रहन करके लेकर बहुत बड़ी एतियासिक भूल की थी क्या उन्होंने राश्तंतर को चलाया बिल्कुल कट तु कट जवाब पंडीज जवाहर नार नहरू को सक्ता का हस्तांतर च्फापटी नहीं था उनको राजवदंड अंग्रेज novella ने ले जाके संग्राले में सगा दिया ओका इस में राजकंतर नहीं लोगकंतर की उस्तापणा होगी में एक बार आरके चौधरी का बयान फिर से सुनाना चाहूंगा कि सिंगोल के लिए उनके माइने क्या है मोधी जी के नेतुत में उस संसत भौन में जहां स्पिकर बैठते हैं दाहिनी तरफ सिंगोल अस्थपित कर दिया है कि श्ंगोल नालव्साल सब्द है उसका हीने माने है नियुक्त अब इस नत बच्पन राजाओं को सिरिंडर करके ये देश आजाद हुआ है और अब हर वो विक्ती चाहे मेला हो चाहे पुरुसूप अगर बालिग है और वोट कतका रखता है तो उसके एक एक ओर से इस देश में साथ प्रसंद चलेगा ये तेह हो गया है तो अब देश रंजी जी तो सेंगोल के माने वही है जो आरके चौदरी साब बता रहे है तब तो पंडित नहरू जी से बड़ी भूल हो गई थी उनको हाथ पे लेने नहीं चाहिए था तो राज गोपालाचारी जी ने उनको गलत सला दे दी थी देखे प्रतिवस जी इसमें दो तीन तत्यों को मिक्स किया जा रहा है पहली बात तो ये देखिए कि ये जो सेंगोल शब्द है ये तमिल शब्द है और इसके दो प्रकार के अर्थ किये जाते हैं एक अर्थ होता है राजदंड जो आपको अभी आरके चौदरी जी बता र इसके लिए बास्तविक्ता प्रतिवस जी ये है कि ये तमिल अधिनम में उनको एक धार्मी कारिक्रम में उपहार के रूप में दिया था इसका सत्ता हस्तान तरन से या मौंट बेटन के द्वारा दिये जाने से कोई संबंद नहीं है ये भारतिये जनता पार्टी ने उस सम है तमिल नाडू के चुनाव को ध्यान में रखके वाट्सअफ यूनिवस्टी पे फैलाया और लोगों को ये लगा कि ये सच कह रहे हैं बास्तिविक्ता ये है कि उस सस्ता हस्तान तरन से इस सेंगोल का कोई लेना देना नहीं दूसरी बात देखिए जो आरके चौधरी कह सर्बोच्च है और अगर संभीधान सर्बोच्च है तो संभीधान के अनुसार ही देश चलेगा तो सेंगोल को संगोल को संसत भवन से अटा देना चाहिए जो मांगार के चाहरी नहीं किये अब आरके चौधरी ने पत्र में क्या लिखा है उसकी मुझे जानकारी नहीं है लेकिन निश्चित तोर पर आरके चौधरी का वो एक निजीमत है समाजवादी पार्टी या आरके चौधरी ही इसका स्वयम जबाब दे सकते हैं हम तो बहुत इस पश्च रूप से मानते हैं कि संसद जो है लोकतंत्र की प्रतीक है लोकतंत्र का मंदिर है और लोकतंत्र के मंदिर में लोकतंत्रिक मुल्यों की आस्थाओं की सारी चीजें होनी चाहिए ओके तो धिरेंदर जी इसका मतलब विपक्ष यही चाहता है कि वहां से संगोल को हटा दिया जाए जिसको 2023 में स्थापित किया गया है नहीं संसद में दिखे मुझे तो लग रहा है कि ये इंडी गटबंदन की तूट की सुरुआत है संगोल के बहाने एक नई लड़ाई की सुरुआत समाजवादियों ने की है और जहां तक रह गई बात संगोल पर अभी चुनाव जीत करके सब लोग आये हैं और कौन से बहस को लेकर के चने हैं जिनी छेत्रों से जीत करके आये हैं उनलोगों के काम की चर्चा सदन में करिए ना सेंगोल को आप जस्तिफाइब कर रहे हैं अंजस्तिफाइब कर रहे हैं इस्वेख पीजी आप तो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं और समाजवादिय पार्टी क्या चाहती है कि सेंगोल को हटा कि है और आप लोगों के तो अर्तीक और प्रितीक रहे हैं, तो क्या बंदूप उस पर रख दी जाए? इस विचार भारा के लोग आप लोग रहे हैं, अरे राज दंड का मतलब होगा कि आप समझे राजा भी उत्तरदाई तो है जनता के परती, अगर आप गलत काम करेंगे, तो आपको ही दंड भोगने पड़ेंगे, भनवार उनको राजा नहीं होता है, और दंड देने का अधि करने के लिए नहीं बनी हुई है, आप ही बोलिए भाई, अगर राज दंड शापित करना है तो नहीं के रखती है, आप कर रहे हैं कि मत कीजिए, आप आप बोले देने कि उसको नहीं कर दो, जिस तरह से सबसे उपर होता है, वैसे ही अगर कुनार मंत्री हो याँ देश में बैठे किसी भी सिर्साफ पद पे आप बैठे हो, आप जी उसकी कानून के तहब अगर गरत करेंगे, तो आप भी दंड के अगुदाए होंगे, ये प्रतीफ सेंगोल का मतलब ये है, इसलिए असापित किया गया है, लेकि इस तरह बाप कराएं कि संबिधान अगर उसकी का का मतला है, आप ही संबिधान बदलना चाहते हैं क्याadesh कि शुप करवाईये कि इस तेट पो छलाने में सबसे बड़ा हाथ किसका है, संबिधान, संबिधान को आप नहीं रखना चाहते है, संबिधान बदलना चाहते हैं. करेंगे तो आप कानून के अंदर बने हुए हैं और आप पे लिए भी वही दंड है प्राबलम यहां पर सेंगोल से है या प्राबलम उस सेंगोल में उपर विराजमान नंदी से है प्राबलम सेंगोल से भी है प्राबलम नंदी जी से भी है प्राबलम मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान शी राम से भी है उनके मंदिर से भी है प्राबलम सनातन संस्कृती से भी है को अंधर ग्रामा गलते हैं इनको अरंग जेव सेचरत नहीं को अपने रिष्टेदर अकबर से नफिर्द को कि शुपर यार पीछ पीच के चुल लाने के लिए बैंड बाझे वाला यह बैंड बाते हैं झेंगे निक ते जानते नहीं संस्कृति जानते नहीं सिफाते चिलाना शुरू कर देते चिला ये मत इतना थोड़ा पढ़िये जाकर पहले संस्कृति पढ़िये जाकर राजा राम भी थे राजा राम भी थे राजा बहुत हुए इस देश में लेकिन आप जैसे मुगलों के रिष्टेदार इस देश में रहे ये चलेगा नहीं इस तरह की चीज़ है मरवा दिये आपने जैसे मिसरा टेनी के पुत्र से हमें आप बुटाओ इसका क्या करोगी रंजी जी रंजी जी आप कह रहें कि सक्ता हस्तांत्रों के तौर पर कंडित नहरू जी को नहीं स्वापा गया था ये राजगंड आप यहीं कह रहें आप यहीं कह रहें रंजी जी यानि कि जितनी जगहा पर यह सारे उल्ले किये गए हैं सारे के सारे जूटे और गलत हैं देखे प्रतियू जी मैंने आपको इसका इतिहास बताया कि तमिल उस वक्त का अकबार उस वक्त का एक अकबार 1947 का यह भी यहीं बता रहा है कि पंडित नहरू जी को सत्ता हस्तांतरन के समय उनको राजडंड यह स्वापा गया था यह सेंगोल स्वापा गया था प्रतियू जी जो इसकी बास्तविक इतिहास है उस पर मैं बात कर रहा हूँ मैं आपसे पूछ रहा हूँ अगर मैं गलत हो तो प्लीज बता दीजे कि आप गलत हैं राजगोपालाचारी जी ने क्या उनको सुझाव नहीं दिया था जब माउंड बेटन ने पूछाता कि आप सत्ता कैसे हस्तांतरन करना चाहेंगे तो उन्होंने का एक प्रतीक तो होन तो होना चाहिए देखे प्रतियु जी बताइए इसमें बास्तविक इतिहास ये है कि तमिल अधिनम के द्वारा जो वहां की संस्ता है सांस्कृतिक संस्ता है उनके द्वारा एक धार्मिक समारों में पंडित नेरू को सेंगोल भेट किया गया था जिसे उन्होंने अब इसमें बात यह समझे है इस तरह की बातों को विवाद का शकल क्यों दिया जा रहा है यह विवाद का शकल इसलिए जा रहा है जब आप ने ने इवह जब आप सम्सक्रित विरासत और इतिहाथ को आप एक कोने में रख देंगे और आप उस पर बात भी नहीं करना चाहेंगे क्या नई पीड़ी को नहीं जानना चाहिए कि संग्डोल क्या है उसके माväने क्या है असल माएने क्या है प्रतिव जी नई पीड़ी को जानना चाहिए लेकिन जिस करीके से आप लोग जनवाना चाहते हैं वो जिस नहीं है प्रतिव जी कौन जनवाना चाहता है सर? अगर आप नहीं बोल रहेंगे तो आप बोलते रहें तो मैं अपनी बात रखते अगर आप चुप करवाएंगे बाकी लोगों को तो मैं बोलूंगा नहीं तो सुनूगा इंडी अलाइंस वाले समाजवादी प्रवक्ता हैं उनको रोकिए प्रतिव जी अगर प्रतिव जी बास्तवी कितिहास इसका ये है कि तमिल अधीनम के द्वारा पंडित नहरू को एक धार्मी कारिक्रम में सुपा गया जिसको उन्होंने इलाहवाद संग्रहाले में रिपीट कर रहे हैं जिसका कोई तर्क नहीं है कि संदा अस्तान के समय यह सिंबॉलिक उनके हाथ में दिया गया नहीं दिया गया कि इसने दिया वहां रखवा दिया ही बात बार बार रिपीट किये जा रहे हैं जीनियूर्स